नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडन रेसिपी में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज शादी वाला गाजर का हलवा बनाई हूँ घर पे। तो ये ऑरेंज कलर का गाजर मिल गया है दोस्तों, और इसको मैं अच्छे से छील के धो ली हूँ। छीलना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हलवा किनकिनी जैसा बन जाता है। इसमें बारीक सी बाल रहती है। ये मेरा फेवरेट गाजर है। लाल गाजर से अच्छा ये हमको केसरिया गाजर लगता है। ये देसी गाजर है दोस्तों। तो इसका हलवा बहुत ज़्यादा ही मीठी है, इसमें अंदर में वाइट वाली डंटी नहीं होती, इसलिए इसका हलवा बहुत टेस्टी बन के तैयार होता है। तो आज मैं हलवाई जैसी ही बना दी हूँ और अच्छे से धो के एक करीब डेढ़ के जी के लमसम गाजर है, डेढ़ के जी के आसपास, और उसी में हम दो चमचा घी डाल देंगे। इस तरीके से घी डालने से ये होता है कि आप दूध डालेंगे तो उफन के बाहर नहीं आएगी, तो घी डालना ज़रूरी है। इसी में हम चार इलायची भी कूट के डाल दिए थे। करीब अभी हम आधा के जी से ज़्यादा दूध डालेंगे दोस्तों। अभी दूध एक गर्म ही है तो गैस से उतार के मैं डाली हूँ। इससे दो कटोरी में डालूँगी और एक के जी से ऊपर का दूध, एक के जी का खोया बनाने फुल फैट दूध से खोया मैं बनाने के लिए रख दी हूँ, जो आपने देखी है। और इसको गैस पे चढ़ा देंगे और इसको एक सीटी हाई से लग, मतलब हाई नहीं मीडियम से ही लगाएंगे और दो तीन सीटी चार सीटी होने तक करेंगे ताकि गाजर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और ये खोया मेरा बन के तैयार होने पे है। दूध सारी और खोया बनाने के लिए चौड़े मुँह का कढ़ाई है तो फटाक से बन जाती है। और थोड़ी सी मैं चीनी डाल दी हूँ, मतलब खोया में बहुत ज़्यादा चीनी डाली हूँ, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाली हूँ। और उसमें एक से डेढ़ चमचा घी भी डाली हूँ। इस, इसका बहुत अच्छे से क्रीमी टेक्सचर बन के तैयार हो। और इलायची का पाउडर, ऐसे मैं इलायची उबालने में भी गाजर में डाली हूँ दोस्तों, थोड़ा सा खोया के ऊपर भी डाल दी हूँ ताकि स्प्रेड करूँगी तो उस पर भी टेस्ट लगेगा। और ये चार से पाँच सीटी लग गई थी। सीम आंच पे देखिए कितने अच्छे से एकदम सॉफ्ट सिज गई है। आप चाहें तो इस तरह से भी पानी के साथ भी सिजा सकते हैं घी में भूज के। और इस तरह से मैं खोया सारा निकाल दूँगी। बहुत ज़्यादा मतलब ड्राई नहीं करना है इसको, देखिए मीडियम लूज है, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं है। इस तरह से निकाल ली हूँ। और इसी अच्छे से इसको मैं मैसर से मैश कर दी थी। बहुत ज़्यादा मैश नहीं हुआ, दरदरा जैसा भी है। इस तरह से मैश करके मैं इसको गैस पे चढ़ा के अच्छे से सुखा लूँगी। और ये हलवा इतना टेस्टी बन के तैयार हुआ था दोस्तों कि मैं फ़र्स्ट टाइम इस तरीके से बनाई हूँ। चूँकि मेरे घर में कुछ गेस्ट आने वाले थे और इस तरीके से हमको घिसने का टाइम नहीं था, घिसने वाला कोई था भी नहीं कि घिस के हमको दे दे, इसलिए मैं इस तरह से बनाई और इतना टेस्टी बन के तैयार हुआ कि सब बोला कि हमेशा ऐसे ही गाजर का हलवा बनाया करो। और इसके साथ मैं चीनी डली हुई, पानी ये अच्छे से इवापोरेट हो गई, पानी नहीं सॉरी दूध। और इसमें डेढ़ सौ ग्राम के लमसम चीनी डाल दी हूँ। गाजर मीठी वाली है तो अपने अकॉर्डिंग ही डालें। तो गाजर का पहले टेस्ट कर लें कि मीठी है या कड़वी है। ये मीठी गाड़ी गाजर थी, बहुत फ्रेश गाजर थी दोस्तों। और ये गाजर हमको बहुत पसंद है, मैं ऐसे भी इसको खाती हूँ। इस तरह से पूरा डेढ़ सौ ग्राम के लमसम चीनी मैं डाल दी हूँ। और इसको चीनी को अच्छे से घुलने तक सुखा लेंगे। इसमें भी दो इलायची मैं कूट के डाल दूँगी ऊपर से, ताकि ज़्यादा खौलने पे फ्लेवर उड़ भी जाती है। इस तरह से नारियल का बूरा है, ज़रूर डालें, इससे टेस्ट इसका चौगुना हो जाएगा। और ये बहुत जल्दी गाढ़ी भी हो जाती है, एकदम राबड़ी जैसी हो जाती है। तो ये भी हम पचास ग्राम के लमसम डाल दी हूँ, एक से डेढ़ कटोरी के आसपास। आइए बहुत जल्दी झटपट से बन के तैयार हो जाती है। अगर आपके पास खोया पहले से बन, बनी हो तो ये आराम से बन जाती है। इस तरह से थोड़ी सी मैं घर की मलाई डाल दी हूँ। अगर आपके पास फ्रेश क्रीम है बाहर वाली तो डालें, नहीं तो आप भी घर की मलाई डाल सकते हैं। इससे इसका बहुत क्रीमी टेक्सचर हो जाता है, टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। और इसका कलर भी थोड़ा अच्छा मतलब साइन, शाइनिंग बढ़ जाती है हलवा की, इसलिए मैं डाल दी हूँ। अगर आप मेरी वीडियो से ज़रा से भी कनेक्ट कर पाते हैं अर्चना हिडन रेसिपी को, आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक करें। वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो दोस्तों तो एक लाइक तो बनता है। अगर वीडियो पर मेरे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, आप ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें। इस तरह से मैं गर्मा गर्म में ही इसको करना है दोस्तों, एकदम गर्मा गर्म में ही और इसको मैं सेट कर रही हूँ। तो इस तरह का मैं एक डब्बा ले ली हूँ और अच्छे से इसको सेट कर दूँगी। पूरा हलवा मैं इसी में डाल दी हूँ। और देखिए बहुत ज़्यादा हलवा को मैं ड्राई नहीं की हूँ, मतलब ये ठंडा होने के बाद खुद ब खुद हार्ड हो जाती है। बहुत ज़्यादा ठंड है अभी भी, तो ठंड में ये हलवा खाने में बहुत प्यारी लगती है, टेस्टी लगती है। और ठंड के मौसम में ये हलवा वगैरह अच्छा लगता है ज़्यादा। ठंडी ठंडी या गर्मा गर्म दोनों तरीके से आप खा सकते हैं। इस तरह से मैं थोड़ी प्लेन कर दे रही हूँ।
हल्का सा टैप टैप कर दे तो आराम से प्लेन हो जाती है। आप इसका कलर आप देख सकते हैं कितना सुंदर आया है। इसमें किसी तरह का कोई फूड कलर डालने की ज़रूरत नहीं, ये नेचुरल कलर इसका बहुत सुंदर आता है। और रेड वाली गाजर से भी बनाएंगे तो रेड कलर बहुत सुंदर आती है उससे भी। और इस तरह से गर्मा गर्म में ही हमारा खोआ को फैला देंगे ताकि खोया गाजर का हलवा बिल्कुल अलग-अलग ना हो और ये आपस में मिल मतलब एक दूसरे से घुल मिल जाए, एक दूसरे को पकड़ लेती है गरम से ना। और अच्छे से आप इसको अच्छे से स्प्रेड भी नहीं करेंगे तो भी ये अच्छे से फैल जाएगी, घुल मिल जाती है। इस तरह से चारों तरफ मैं फैला दूंगी। करीब हाफ इंची का मैं फैलाई हूँ ये खोया। इस तरह से अच्छे से फैला लेंगे। ये घर की फ्रेश खोया है दोस्तों, अगर आप चाहें तो मार्केट से भी खोया ले सकते हैं, खोया डाल के बना सकते हैं तो बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगी ये तो। पर ये घर की फ्रेश खोया है, ये बच-, बच्चों को घर का ही खोया बहुत पसंद आता है, तो इसलिए मैं इस तरह से बना देती हूँ। अच्छे से चारों तरफ हल्का सा दबा के मिला देंगे ताकि अच्छे से घुल मिल जाए। जब आप काट के निकालें तो बहुत अच्छी वाइट और ऑरेंजी कलर निकल के आएगी बाहर। इस तरह से कुछ ड्राई फ्रूट छीट दे, आप अपना अकॉर्डिंग जो भी है, आप छीटे नहीं छीटे आप पे निर्भर करता है। तो हलवा वगैरह में थोड़ी सी अच्छी लगती है दोस्तों, देखने से भी अच्छी लगती है और खाने में मुंह में भी आती है तो भी अच्छी लगती है। तो मैं हल्के से छीट दी हूँ इस तरह से। और ये बहुत कम घी ऑयल में बन के तैयार होती है। देखिए दो से तीन चमचा घी मात्र डाली हूँ, दो चमचा मैं डाली थी ये में, एक चमचा खोया में डाली थी, एक चमचा हलवा में डाली हूँ ताकि हलवा का साइन बढ़ जाए। छोटी वाली चमचा से मैं डाली थी दोस्तों, बड़ी वाली चमचा से नहीं डाली हूँ। इस तरह से देखिए बहुत गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म है, चूँकि मैं गर्मा गर्म में डाली हूँ। इसको ढाँपे नहीं, हल्का मतलब मुँह खुला ही इसको छोड़े, अपने आप सेट हो गई। आप देखिए अपने आप ये मतलब एक जैसा हो जाएगी, इसको बहुत ज़्यादा चिकना करने की ज़रूरत नहीं है। और ये रात भर मैं किचन काउंटर पे ही रख दी हूँ, ये सुबह का समय है, अभी मैं नहा वगैरह के आई हूँ तो देख रही हूँ इसको, देखते इसका क्या कंडीशन है। ये बहुत अच्छे से जम गई है और ठंडी भी हो गई है। आप चाहें तो आपके तरफ अगर मतलब ठंडी नहीं है तो आप फ्रिज में भी रख सकते हैं, पर मैं फ्रिज में अभी नहीं रखी हूँ। फ्रिज में रखने से अभी हलवा का टेस्ट ख़राब होगा, फ्रेश है अभी खाने में इसका टेस्ट हाई लगेगा। इस तरह से आप अपना सेफ साइज़ काटे या इसी तरह से भी निकाल के खा सकते हैं, काटने की ज़रूरत भी नहीं है, पर इस तरह से आप ब्लॉक में काट देंगे तो देखने से थोड़ी अच्छी लगती है। और ये काफ़ी मोटी गेज की मैं बनाई हूँ, आप चाहें तो बड़ी वाली ट्रे या थाली किसी चीज़ में जमा सकते हैं, मिठाई जमाने वाला में। इस तरह से देखिए टूटे ना। मैं कोशिश कर रही हूँ अच्छे से निकल के बाहर आ जाए। अरे बहुत अच्छे से बाहर निकल के आ गई है दोस्तों। और देखिए इसका कितना सुंदर कलर है। इस तरह से इससे ज़्यादा कोई हलवा खाता भी नहीं है। और खाने के बाद तो डेजर्ट्स लोग पसंद ही करते तो आप खाने के बाद खाइए, खाने से पहले खाइए। इस तरह से। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। देखिए कितना सुंदर ये यम्मी बना है और मेरे बेटे को बहुत।